नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सादांखान और आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया निउज देश की राजधानी दिल्ली करीब एक हफते तक बारूट के धेर पर बैठी रही और जब ये बारूट फटा तो अपने साथ बैयार इस लोगों की मौत का जिम्मेदार बना लेकिन शायद ही कभी किसी ने सोचा होगा कि जहां लोग सालों से रह रहे हैं वहां सा निकलने में भी लोगों को डल लगेगा लोग अपने ही घरों की चार दिवारी में कैद हो जाएंगे यह रहने वाले लगबग 35 लाख लोग अब भी दैशत में हैं आलम ये है कि रात पर पुलिस कर्मियों के गश्ट के अलावा महले के लोग भी पैरा दे रहे हैं पुलिस बेरिगेड लगा कर लोगों ने अपनी कलियों को बंद कर रखा है उन्हें डर है कि रात के अंधेरे में फिर कोई आकर उनका चैन न चीन ले जाएं युवाओं को रोजगार देने की बात की जा रही है तो वह इस हिंसा ने करीबों गरीबों के उनसे रोज़ी रोटी छीन ली है हिंसा के दौरान सबसे ज्यादे मुसल्मानों के ओटो फेले दुकानों को आक्के हवाले कर दिया गया तो कई हिंसा फिर भावित इलागों में दुकानों में जमकर लूट पड़ की गई लेकिन जहां एक और लोगों के घरो बार परिवार उजल गए तो मैं दूसरी और राजिनिक पार्टी अपनी सियासी रोटिया सेगने से पीछे नहीं रही चैन की नीन सोई दिल्ली में उस वक्त खलकम मजगया जब बीजे पी के करदावर नेता कपिल मिश्रा ने बेयान दिया बस फिर क्या था फिर हुआ ये कि दिल्ली में मानो अचानक से जो आलमों की भटा हूँ मैं इसके बाद जब कपिल मिश्रा ने देखा कि हिंसा ज्यादा बढ़ गई तो कपिल मिश्रा ने टूइट कर शांती बनाये रखने की अपील की जिस टूइट ने चले पर नमक छड़कने का काम किया और बाद में ये जखम नासूर बन गया जो बाद में हिंदू मुस्लिमों के दंगों में रूप में तब्दील हो गया दिल्ली की सबकों पर ये भीड ऐसे वक्त में उतर रही थी जब भीम आर्मी के चीफ पिर मुक्चंद शेकर आजाद ने 23 फरवरी को भारत दंग गुलाया था हिंसा का कैई देन बी जाने के बाद, लोगों ने अपना परिवार खो दिया, रोज़गार को दिया लेकिन हमारे देश के प्रथान मंतिरिध धरें नहीं ना तो किसी को हाल जाना और ना लोगों के लिए किसी सहेता के एलान किया वहीं जब कपिल मिश्रा के खिलाफ हाई कोड जड ने एक्शन लेने की बात कही तो मोधी सरकार ने उनका तबादला ही पंजाब हाई कोड कर दिया जब दिल्ली में एक और हिंसा अपने शबब पर थी तो में दूसरी और राजिजिक पार्टियां एक दूसरे पर कई तरह के आरोप लगाने से पीछे नहीं हट रही थी बीजेपी आम आदमी को जिम्मेदार ठहरा रही थी तो कॉंगरेस और आप मिलकर बीजेपी को जिम्मेदार ठहरा रही थी लेकिन लोगों की धर जल जाने के बाद, लोगों की मौत हो जाने के बाद, लोगों के रोजगार छीन जाने के बाद P.M. M. मोधी को दिल लेगी जनता की याद नहीं आई हद तो तब हो गई जब PM मोदी हिंसा वाले दिन अमेरिकी रास्पती डोनाल्ड ट्रम्प के सुवागत के लिए आखे बिछाए बैठे थे लेकिन डोनाल्ड ट्रम्प के जाने के बाद भी PM ने ट्वीट कर लोगों के हित के लिए समवे नव्यक्त नहीं की सबके साथ सबका विकास की बात करने वाली सरकार हर काम में विफल होने के बाद यहां भी पूरी तरा नाकाम थाबित हुई मुप सरकार वादे बड़े-बडगे करकर सत्ता में आई थी लेकिन किसी ने सही कहा है कि दूर के ड़्ोल आने लगते हैं जंदा के साथ भी यहाँ वही हुआ, अगर वाकई सरकार को जंदा की पर्वा है, तो यह पर्वा दिखाई कब देगी, या फिर आपको आपके भकते बिना विकास के ही चुनते रहेंगे बात यहीं खत्म नहीं होती, चाहे एक और पीम ने लोगों के लिए कुछ ऐलान नहीं किया, तो मैं दूसरी और केज़रिवास सरकार ने लोगों की साहे तक लिए मुआपज़ का ऐलान तो किया, कुछ लोगों को मुआपज़ा भी मिला, लेकिन कहानी में असली मोड़ जब पाया जब डिप्टी सीम मनीश शुदिया ने मुआपज़ा देने से हाथ ख़ड़ा कर दिया, मनीश शुदिया ने कहा कि सभी को मुआपज़ा देना मुश्किल है, इसकी जाच में बहुत सामय लगेगा, लेकिन दूसरी तरफ हिंदू दंगाईयों, सेकरों, मुसलिम पर और कारिबार को खो दिया, यहां तक कि दंगाईयों ने बुड़ी महिला को भी नहीं बक्षा, दरसल दंगाईयों ने घर में आग लगा दी, लेकिन महिला जईफ होने की बज़़ा से छट पर नहीं चाल पाई, केजितिवाल ने बढ़ी मुआपदे देने की बात कही हो, लेकिन अगर यहां भी अगर भीदबाब हुआ, तो गरीब लोग किस से उम्मीद लगाएंगे, आप लोगों के पास ना तो रोजगार बचा है, ना ही उनका परिवार, अब ऐसे में सरकार भी हाथ खड़े कर रही है, तो जनता किस से उम्मीद रखे, आपको विकास करने क लिए चुना गया है ना कि लोगों के उम्मीदों को तोड़ने के लिए, दिल्ली अब पुली तरह शांत है, लेकिन इसकी जिम्मेदारी लेने वाला कोई नहीं आया, दिल्ली की जनता पुली तरह सुरक्षी थै, दिल्ली में किसी तरह की हिंसा नहीं होगी, अब इन सरकार कोई समझाए कि लोगी ने उनकी सुरक्षा के लिए चुनते हैं, ना कि हाथ पर हाथ रखकर बैठने के लिए, फिलाल अब देखना ये होगा कि लोगों को उनके बरबाद हुए घरों का मौबदा कम मिलेगा, कब देश के पि-म लोगों की विकास के लिए कुछ करने के लि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और ताज अबडेट पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूले